हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं मैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और उतनी अच्छी आपकी पढ़ाई भी चल रही होगी और भूगोल पढ़ने में बड़ा मज़ा आने लगा होगा, कंसेप्ट समझ में आने लगे होंगे और साथ ही साथ अगर आप पीवाईक्यूज देख रहे हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा कि हम लोग सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं या नहीं। मैं ये भी उम्मीद करता हूँ आपसे कि आपके पास अब जिस किताब की हम लोग बात कर रहे थे, StudyIQ द्वारा प्रकाशित ये किताब भूगोल, ये अब आपके पास होगी ये किताब, और आप मेरे साथ साथ जिस तरह से मैं चैप्टरों को आगे लेते हुए चल रहा हूँ, चैप्टर में जो जो टॉपिक मैं आगे लेते हुए चल रहा हूँ, उसी प्रकार आप भी इस किताब को लगातार पढ़ रहे होंगे, साथ ही साथ नोट्स बना रहे होंगे और चीज़ों को रिवाइज कर रहे होंगे। तो करते हैं शुरू आज की क्लास का। हमने हम लोग कर रहे थे इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ earth, या मैं जिसको कहूँ आंतरिक संरचना, किसकी? पृथ्वी की आंतरिक संरचना की हम लोग बात कर रहे थे, जिसमें हमने ये देखा था कि हमको एक्चुअली पढ़ना क्या है इसमें। तो हमने देखा था इसमें हमको पृथ्वी की आंतरिक भौतिक दशा के बारे में पढ़ना है। जहाँ शब्द भौतिक आ गया इसका मतलब है हमको वहाँ पे मेनली तीन चीज़ों के बारे में बात करनी थी। कौन सी तीन चीज़ों के बारे में हमको बात करनी थी? हमने देखा था कि हमको यहाँ पे एक तो घनत्व, एक तो घनत्व की बात करनी थी हमने, दूसरी हमने दाब की बात करी थी, और साथ ही साथ हमने किसकी बात करी थी? हमने ताप की बात करी थी। हमने किसकी बात करी थी? ताप की बात हमने करी थी। हम लोग पढ़ते पढ़ते हमने ये पाया कि हम लोग प्रत्यक्ष रूप से पृथ्वी को नहीं जान सकते बहुत अच्छी तरीके से, क्योंकि प्रत्यक्ष जो स्रोत हैं वो लिमिटेड हैं, वो सीमित हैं। हमने ये भी देखा था कि कौन कौन से स्रोत प्रत्यक्ष स्रोत हैं, जिसमें हमने सबसे पहले देखा था कि ज्वालामुखी और ज्वालामुखी से निकलने वाले पदार्थ जो हैं वो कैसे स्रोत आपको देखने को मिलेंगे, प्रत्यक्ष स्रोत आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ हमने ये भी देखा था कि अगर मनुष्य किसी ग्रह और उपग्रह पर पहुंच जाता है और वहां पे अगर प्रत्यक्ष रूप से किसी चट्टान का अध्ययन कर रहा है या वहां पे कोई अध्ययन कर रहा है तो उसको भी आप क्या कहोगे, प्रत्यक्ष स्रोत कहोगे। हमने खनन और उत्खनन की भी बात करी थी, जहां हमने ये देखा था कि दक्षिण अफ्रीका में जहाँ पे हम सोने की खान की सोने का खनन कर रहे हैं, सोने की जो खान है वहाँ पे वो सबसे ज़्यादा गहराई की खान है, जो कितनी गहराई है, जिसकी गहराई है चार किलोमीटर। हमने ये भी देखा था कि हमने वेधन की प्रक्रिया शुरू करी है कहीं कहीं, और उस वेधन की प्रक्रिया को हमने बोला था डीप ओशनिंग ड्रिलिंग प्रोजेक्ट, जिसमें हमने देखा था कि हमने 12 किलोमीटर तक की खुदाई कर ली है। साथ ही साथ हमने ये भी जाना था कि पृथ्वी की जो त्रिज्या है वो 6370 किलोमीटर है और उसके मुकाबले 12 किलोमीटर या 4 किलोमीटर जानना काफ़ी नहीं है।
हमने ये भी देखा था कि जो उल्का पिंड होते हैं वो किस प्रकार के स्रोत हैं, वो हैं प्रत्यक्ष स्रोत। वो क्यों प्रत्यक्ष स्रोत हैं? क्योंकि जब उल्का पिंड धरती, जब उल्का पृथ्वी के वातावरण में आएंगे तो उल्का बन जाएंगे और वही उल्का जब धरती पे आके गिरेंगे तो उल्का पिंड बन जाएंगे। इसका मतलब वो धरती पे आके गिर चुके हैं, अब उनको आप अध्ययन कर सकते हो उनका। तो ये हमने पढ़े थे कुछ प्रत्यक्ष स्रोत। अब हम जब हम अप्रत्यक्ष स्रोतों पे पहुंचे तो हमने पाया ऐसे ग्रह और ऐसे उपग्रह जहाँ पे मनुष्य अभी तक नहीं पहुंचा है, वो कैसे स्रोत हैं? वो हैं अप्रत्यक्ष स्रोत। तथा उल्काभ जो अभी कहाँ नहीं पहुंचे हैं, पृथ्वी की सतह पर नहीं पहुंचे हैं, उनके बारे में अगर हमको अध्ययन करना या उनका अध्ययन हम कर रहे हैं तो वो कैसे स्रोत हैं? वो भी अप्रत्यक्ष स्रोत हैं, क्योंकि हम अज्यूम कर रहे हैं, हम मान रहे हैं कि ऐसा कुछ होगा उसमें। साथ ही साथ हमने तीन और अप्रत्यक्ष स्रोतों की बात करी थी, जिसमें हमने घनत्व, ताप और दाब की बात की थी। जब हमने घनत्व की बात की थी तो हमने देखा था जैसे जैसे पृथ्वी के अंदर, या मैं कहूँ सतह से पृथ्वी के केंद्र की ओर अगर मैं जाऊंगा तो आपका घनत्व लगातार क्या होगा, बढ़ेगा। मैंने यहाँ पे ये भी आपको बताया था कि इससे हमने ये निष्कर्ष निकाला कि केंद्र, केंद्र के पास आपको कौन से पदार्थ देखने को मिलेंगे, भारी पदार्थ देखने को मिलेंगे, या मैं कहूँ केंद्र के पास ऐसे पदार्थ देखने को मिलेंगे जिनका क्या ज़्यादा है, जिनका घनत्व आपको क्या मिलेगा, ज़्यादा देखने को मिलेगा। साथ ही साथ सतह पे, साथ ही साथ सतह पे आपको ऐसे पदार्थ देखने को मिलेंगे जिन जो क्या हैं, जो हैं हल्के, जो कैसे हैं, हल्के हैं, तथा उनका घनत्व कैसा है, उनका घनत्व ज़्यादा है। इसका मतलब जैसे जैसे सतह से, जैसे जैसे सतह से मैं केंद्र की ओर जाऊंगा, क्या लगातार बढ़ेगा, लगातार घनत्व बढ़ेगा। तो मैं ऐसे कह सकता हूं कि जैसे जैसे मैं पृथ्वी की गहराइयों में जाऊंगा, जैसे जैसे मैं गहराइयों में जाऊंगा, क्या बढ़ता जाएगा, घनत्व बढ़ता जाएगा, कहा जा सकता है। हमने ये भी जाना था कि भौतिक विज्ञान में हम लोग ये मानते हैं कि घनत्व किसके समानुपाती है, तो हमने पाया था कि जो घनत्व है वो समानुपाती है किसके, दाब के। हमने ये भी देखा कि घनत्व गहराई के साथ लगातार क्या हो रहा है, इसमें वृद्धि हो रही है। तो मैं ये भी कह सकता हूं कि अगर गहराई के साथ घनत्व लगातार बढ़ रहा है तो गहराई के साथ क्या बढ़ रहा होगा, दाब बढ़ रहा होगा। साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि दाब और गलनांक बिंदु में क्या संबंध है, दाब और गलनांक बिंदु में क्या संबंध है।
जैसे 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 दाब बढ़ेगा गलनांक बिंदु कम होगा या ज़्यादा होगा? जैसे जैसे दाब बढ़ेगा गलनांक बिंदु ज़्यादा होगा या कम होगा? वो बॉन्ड फायर वाला आपको एग्जाम्पल याद होगा। तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि जैसे जैसे मैं दाब बढ़ाता जाऊंगा गलनांक बिंदु पे क्या फ़र्क पड़ेगा। इन दोनों चीज़ों से मैंने ये निष्कर्ष निकाला था, मैंने नहीं मतलब भूगोलवेत्ताओं ने निष्कर्ष निकाला कि आंतरिक जो कोर है जिस पे दाब सर्वाधिक है, जिस पे दाब सर्वाधिक है, इस सर्वाधिक दाब के कारण ये जो आंतरिक कोर है ये कौन सी अवस्था में आपको देखने को मिली थी? ये आपको मिली थी ठोस अवस्था में देखने को। आया कुछ याद? दाब के बाद हमने बात करी थी ताप की। ताप की बात जब हमने करी थी तो हमने ये देखा था कि जैसे 32 मीटर हम लोग पृथ्वी के अंदर जाएंगे तो कितना डिग्री तापमान बढ़ जाता है? करीब एक डिग्री सेल्सियस का तापमान बढ़ जाता है। इसी तरीके से हमने निष्कर्ष निकाला कि जैसे जैसे पृथ्वी में अंदर जाएंगे क्या बढ़ता जाएगा, तापमान लगातार बढ़ता जाएगा। ये बातें हमारी हो चुकी थी। आप में से कुछ लोगों ने मुझे मैसेज करके पूछा कि सर पृथ्वी में पृथ्वी में जब अंदर जाते हैं, पृथ्वी में जब गहराई पे जाते हैं जाते हैं तो ताप क्यों बढ़ जाता है, तो ताप क्यों बढ़ जाता है? ऐसा क्या होता है कि गहराई में जैसे जैसे पहुंचते जाएंगे तापमान बढ़ता जाएगा। हालांकि हमने ये भी माना था कि ये जो दर है, कौन सी दर, 32 मीटर पे एक डिग्री सेल्सियस, ये दर पृथ्वी के, जब पृथ्वी में समान नहीं है, पृथ्वी में समान नहीं है, इसका मतलब तापमान इसी दर से नहीं बढ़ता। ये दर आपको देखने को मिलेगी जो बाहरी इस बाहरी जो परत है, जिसको आप क्या कहते हो, भूपर्पटी कहते हो, जिसको Crust कहते हो, वहां पे आपको ये दर देखने को मिलेगी। लेकिन जैसे जैसे अंदर जाएंगे ये दर बदलती जाएगी। क्यों बदलती जाएगी? क्योंकि पदार्थों की रासायनिक विशेषताएं बदलती जाती हैं, और जब पदार्थों की रासायनिक विशेषता बदलती जाती है तो ये तापमान किस दर से बढ़ेगा ये भी बदल जाएगा। जब हमने देखा था कि विशेषताएं बदलती हैं, विशेषताएं बदलती हैं तो एक क्षेत्र, यहाँ पे विशेषता ए रही होगी, यहाँ पे विशेषता बी रही होगी, लेकिन इस क्षेत्र की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे कुछ विशेषता ए के भाग होंगे, कुछ विशेषता बी के भाग होंगे। ऐसी चीज को हमने क्या नाम दिया था, ऐसी जगह को हमने नाम दिया था, ऐसे क्षेत्र को हमने नाम दिया था असंबद्धता।
अ क्या नाम दिया था? असंबद्धता, अशांतिता भी इसको बोलते हैं। अंग्रेजी में इसको हमने नाम दिया था डिसकंटिन्यूटी। क्या नाम दिया था? डिसकंटिन्यूटी। देखो अंग्रेजी में जो नाम है डिसकंटिन्यूटी, इसका इससे हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि क्या है। हमने ये देखा कि ऊपर भूपर्पटी है और नीचे Mantle है, इसके बीच में एक क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा। उस क्षेत्र में कुछ विशेषताएं भूपर्पटी की होंगी, कुछ विशेषताएं Mantle की रही होंगी। इस क्षेत्र को हमने कुछ नाम दिया था, वो असंबद्धता थी। असंबद्धता या मैं कहूँ डिसकंटिन्यूटी थी। अब डिसकंटिन्यूटी से हम इसको कैसे समझते हैं? यहाँ तक कोई चीज़ कंटिन्यूअसली चली आ रही है, मतलब यहाँ तक कोई इसकी प्रॉपर्टी या विशेषता है जो कंटिन्यूअस है, लेकिन यहाँ पे पहुँचने के बाद वो विशेषता एकदम कंटिन्यूअस नहीं रही, एकदम कंटिन्यूअस नहीं रही, एकदम लगातार उस विशेषता को ये आगे नहीं ले पाया। और उसके बाद जैसे ही और Mantle में पहुंचे, विशेषता तुरंत बदल गई, विशेषता तुरंत बदल गई। तो यहाँ पे इस क्षेत्र में आप देखोगे कुछ Mantle की विशेषता है, कुछ भूपर्पटी की विशेषता है। तो ऐसे क्षेत्र को हमने क्या नाम दिया था? असंबद्धता के नाम से जाना था। यहां तक कोई दिक्कत नहीं थी। अब थोड़ी सी स्लाइड्स को हम देख लेते हैं क्या क्या था। हमने ये समझा था कि पृथ्वी के आंतरिक भाग को क्यों समझना चाहिए। एक चीज जो <clears throat> बाकी है हमारी वो है पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र। पृथ्वी का कौन सा क्षेत्र? चुंबकीय क्षेत्र। देखिए चुंबक क्या होती है, पहले चुंबक को समझते हैं। चुंबक आपने देखी होगी बचपन में, इसको बोला जाता है बार मैग्नेट। कौन सी मैग्नेट? बार मैग्नेट, बार चुंबक। एक बार जैसी है, बार वो वाला नहीं जो आप समझ रहे हैं, बार मतलब एक इस प्रकार की आकृति। इसमें दो ध्रुव आपको देखने को मिलेंगे। कौन से ध्रुव आपको देखने को मिलेंगे? एक आपको उत्तरी ध्रुव देखने को मिलेगा और एक आपको दक्षिणी ध्रुव देखने को मिलेगा। एक आपको नॉर्थ पोल देखने को मिलेगा और एक आपको कौन सा पोल देखने को मिलेगा? एक आपको साउथ पोल देखने को मिलेगा। यह है आपका साउथ पोल। कौन सा पोल? साउथ पोल या दक्षिणी ध्रुव है। ठीक है, इसमें और अगर मैं आपको बताऊं तो अगर इस इस ध्रुव के पास आप किसी चुंबक का उत्तरी ध्रुव लेके आते हैं, इस ध्रुव के पास अगर किसी चुंबक का कौन सा ध्रुव लेके आ रहे हैं? उत्तरी ध्रुव लेके आ रहे हैं, और यहाँ पे भी उत्तरी ध्रुव है, तो एक दूसरे को क्या करेंगे? धक्का देंगे। यहीं पे अगर मैं यहाँ पे भी कौन सा ध्रुव लेके आऊं, यहाँ पर भी मैं अगर दक्षिणी ध्रुव लेके आऊं तो ये भी उसको धक्का दे देगा। लेकिन इसके विपरीत, इसके विपरीत आप देखोगे, अगर मैं यहाँ पे दक्षिणी ध्रुव लेके आ गया, मैं यहाँ पे कौन सा ध्रुव लेके आ गया, मैं यहाँ पे दक्षिणी ध्रुव लेके आ गया हूँ, तब क्या स्थिति होगी? तब ये होगी कि इसको खींच लेगा अपनी ओर। साथ ही साथ अगर यहाँ पे मैं उत्तरी ध्रुव लेके आ जाऊं तो ये भी अपनी ओर खींच लेगा। ये ये जो विशेषता, ये एक चुंबक की विशेषता है। चुंबक की विशेषता ये है कि अगर ध्रुव एक जैसे हैं तो वो धक्का देंगे, और ध्रुव अलग अलग हैं या एक दूसरे के विपरीत है तो वो एक दूसरे को क्या करेंगे, अपने पास बुला लेंगे। लेकिन ये चुंबक बनता कैसे होगा? अभी सोचा है ना, बचपन में हम लोग जब खेलता करते थे चुंबक से तो हमारे दिमाग में आता था अरे बनता कैसे है, लोहे को ये कैसे खींच लेता है। वो तो बड़ी छोटी चुंबक है। हम बात कर रहे हैं ऐसी चुंबक जो कहाँ पर स्थित है, पृथ्वी पे स्थित है। पूरी पृथ्वी पे जो चुंबक स्थित है, ये आपकी पृथ्वी है। पृथ्वी पे हमको पता है उत्तरी ध्रुव है, पृथ्वी में दक्षिणी ध्रुव है। पृथ्वी का एक क्या रहा है, पृथ्वी का एक क्या चीज है पृथ्वी के पास, पृथ्वी के पास अपना एक अक्ष है। क्या है पृथ्वी के पास? अपना एक अक्ष है। पृथ्वी का अपना अक्ष है। साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है पृथ्वी का अक्ष। पृथ्वी में भी एक चुंबक है, पृथ्वी में भी एक क्या है, चुंबक स्थित है। ये वो चुंबक है पृथ्वी की, ठीक है। ये अगर पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव है तो चुंबक का ये दक्षिण, ये पृथ्वी का कौन सा ध्रुव है, ये पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव है और ये पृथ्वी का दक्षिणी ध्रुव है। लेकिन चुंबक की अगर मैं बात करूं तो चुंबक का ये कौन सा ध्रुव होगा, चुंबक का होगा ये दक्षिणी ध्रुव और ये होगा उत्तरी ध्रुव। हालांकि ये कोई फिक्स नहीं होता, यही दक्षिणी होगा यही उत्तरी होगा। जब हम आगे अगर आप geography अपना वैकल्पिक विषय लोगे तो हम ये देखेंगे लगातार बदलता रहता है। लेकिन अभी हम ये समझ लेते हैं कि ये दक्षिणी ध्रुव जो चुंबक का है ये पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव है और चुंबक का जो उत्तरी ध्रुव है ये पृथ्वी का दक्षिणी ध्रुव है। पृथ्वी को हम ऐसे मानते हैं कि पृथ्वी के अंदर ऐसी मैग्नेट है, ऐसी चुंबक है। लेकिन ये चुंबक कहाँ से आई, क्यों आई और क्या करती है, ये पता होना चाहिए हमें। तो हमें एक चीज पता है कि पृथ्वी के पास बहुत सारी परतें विद्यमान है। पृथ्वी के पास क्या विद्यमान है, बहुत सारी परतें। और उन्हीं परतों में हम देखते हैं एक जो परत आपको देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी कौन सी परत, जिसको हम नाम देते हैं अभी कोर का। क्या नाम देते हैं, कोर। कौन सी परत है पृथ्वी की, कोर परत है।
कोर के भी हमको पता है कोर के दो भाग हैं। कोर के कितने भाग हैं? कोर के दो भाग हैं। एक कोर है जिसको बाहरी कोर कहा जाता है और दूसरी कोर है जिसको कौन सी कोर कहा जाता है? आंतरिक कोर। तो मैं इसे कह सकता हूं ये कौन सी कोर है? ये है आपकी बाहरी कोर, तथा जो अंदर वाला हिस्सा आपको देखने को मिल रहा है यह कौन सी कोर है? ये आपको देखने को मिलेगी आंतरिक कोर। अच्छा, आप मुझे क्या बता सकते हैं कि बाहरी कोर कौन सी अवस्था में और आंतरिक कोर कौन सी अवस्था में? हमको ये पता है कि आंतरिक कोर में क्या है, बहुत ज़्यादा दाब लगा हुआ है, गलनांक बिंदु इसका क्या हुआ होगा, बढ़ चुका होगा। ये चीज़ अब गलेंगी नहीं, यहाँ पे जो पदार्थ है वो गलेंगे नहीं, तरल अवस्था में अभी नहीं पहुंचेंगे। इसका मतलब जो आंतरिक कोर है ये कौन सी अवस्था में है? ये है आपकी ठोस अवस्था में। हमने भूकंपीय तरंगों से भी देखा था और मैं अभी आपको आज फिर से रिवाइज कराऊंगा तो बता दूंगा कि कैसे आया था। साथ ही साथ हमने ये भी देखा था कि जो बाहरी कोर है वहां पे क्या कम है, वहां पे दाब थोड़ा कम है, तो वो कौन सी अवस्था में है? द्रव्य अवस्था में है। अच्छा, हमको ये भी पता है कि जो कोर है वो कौन से पदार्थों से बनी हुई है, वो भारी पदार्थों से मिलकर बनी हुई है। और सबसे ज़्यादा भारी क्या है? सबसे ज़्यादा पृथ्वी पे आप भारी देखोगे तो आपको देखने को मिलेंगे दो तत्व। एक तो आपको देखने को मिलेगा फेरस, दूसरा देखने को मिलेगा निकल। फेरस का मतलब है लोहा और इसको बोला जाता है निकल। क्या बोला जाता है? निकल। तो निकल और लोहा यहाँ पे तो ठोस अवस्था में, और वहीं पे मैं यहाँ पे बात करूं बाहरी कोर में कौन सी अवस्था में, द्रवीय अवस्था में मौजूद है। ठीक है, इसके बाद हमें एक चीज और पता है। क्या चीज आपको पता है? इसके बाद आपको ये पता है कि पृथ्वी अपने अक्ष पे लगातार क्या कर रही है? घूर्णन कर रही है। क्या कर रही है? लगातार घूर्णन कर रही है। <clears throat> और घूर्णन कर रही है, और घूर्णन की रफ्तार अगर मैंने आपको बताई थी, उसकी स्पीड अगर आपको बताई थी, आपको याद हो तो करीब 1600 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पृथ्वी घूम रही है। अच्छा, पृथ्वी जब घूमेगी तो क्या इसका आंतरिक कोर घूमेगा? घूमेगा आंतरिक कोर, और बाहरी कोर वो भी घूमेगा। तो जब आंतरिक कोर घूमेगा और बाहरी कोर भी घूमेगा, बाहरी कोर में कौन सी अवस्था में? बाहरी कोर द्रवीय अवस्था में है। कौन सी अवस्था में? द्रव की अवस्था में है। तो जब ये द्रव की अवस्था और साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा क्या है, तापमान भी लगातार क्या है पृथ्वी के अंदर, आ, कोर में, पृथ्वी में अगर देखोगे तो तापमान ज़्यादा मिलेगा या कम मिलेगा? तो ये किस अवस्था में यहाँ पे गर्म भी है। तो जब गर्म द्रव इतनी तेजी से जब घूमता है, जब ये गर्म द्रव इतनी तेजी से घूमता है और इस गर्म और द्रव में क्या है आपको देखने को मिलेंगे, निकल देखने को मिलेगा और लोहा देखने को मिलेगा। निकल और लोहा हमारे लिए इंपॉर्टेंट देखो यहाँ पे इसलिए है कि आपने बचपन में जब चुंबक ली थी तो आपने प्लास्टिक पे अगर उसको लगाया तो चिपकी थी क्या? आपने जब लोहे पे लगाया तो वो चिपक गई थी। आपने लकड़ी पे लगाया तो नहीं चिपकी थी, नहीं चिपकी थी। इसका मतलब लोहे में कुछ ऐसी विशेषताएं होती हैं कि वो क्या होगा, वो चुंबक के साथ चिपक जाता है। साथ ही साथ हमने एक और एक्सपेरिमेंट किया था, अगर आपको बचपन में याद है तो, ये जो आपके अगर चुंबक है, ये क्या है आपकी चुंबक, या मैं इसको कहूँ ये क्या है, मैग्नेट। इस चुंबक पे आपने क्या किया, लोहे को लोहे को इसके पास आप ले गए तो लोहा इस पे चिपक जाएगा। ये लोहे का कोई धातु लोहा, ठीक है। अब आप सोचिए कि आपने इस लोहे को इस लोहे को आप ले गए किसी आलपिन के पास। किसके पास ले गए? किसी आलपिन के पास। ये क्या है आपकी एक आलपिन है। जब इस आलपिन के पास आप इस लोहे को ले गए और लोहा किससे चिपका हुआ है? चुंबक से चिपका हुआ है। तो चुंबक ने लोहे को चिपकाया हुआ है और लोहा आप किसको चिपका लेगा? आलपिन को चिपका लेगा। अब एक काम कीजिए, इस चुंबक को यहां से हटा दीजिए। अब चुंबक को आपने लोहे से अलग कर दिया। चुंबक को जैसे ही आप लोहे से अलग करोगे, इधर से आलपिन भी अलग हो जाएगी। इसका मतलब जब तक लोहा चुंबक के साथ चिपका हुआ था तो लोहा भी किस तरीके से काम कर रहा था? इस चुंबक की जैसे काम कर रहा था। अगर चुंबक की ऐसे काम नहीं कर रहा होता तो आलपिन लोहे के नहीं चिपकती। जैसे ही मैंने चुंबक को यहां से हटाया, लोहे ने अब चुंबक जैसा काम करना बंद कर दिया। जैसे ही चुंबक जैसा काम करना इसने बंद करा, आलपिन तुरंत नीचे गिर जाती है। इसका मतलब लोहे में कुछ ऐसी विशेषता है कि अगर वो चुंबक के पास रहे या चुंबक की किसी विशेष, चुंबक जैसी विशेषता के पास रहे तो वो जो लोहा है वो किसकी जैसे काम कर सकता है? इस चुंबक के जैसे काम कर सकता है। यही लोहा हमने देखा कोर में विद्यमान है और बाहरी कोर आंतरिक कोर दोनों में विद्यमान है। आंतरिक कोर तो ठोस है लेकिन बाहरी कोर द्रव्य अवस्था में, साथ ही यहाँ पे तापमान बहुत ज्यादा है, बहुत तेजी से ये घूम रहा है। तो इस लोहे के कारण, इस गर्म होने के कारण, इस द्रव्य अवस्था होने के कारण, साथ ही साथ पृथ्वी के घूमने के कारण, घूमने के कारण, इन सबको मिलाने के बाद क्या रिजल्ट आता है? इन सबको मिलाने के बाद रिजल्ट आया कि पृथ्वी में क्या बन गई, एक चुंबक जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई। पृथ्वी में क्या बन गई, एक चुंबक जैसी स्थिति बन गई। तो पृथ्वी में जो चुंबक बना उसके पीछे कारण क्या है? उसके पीछे कारण है एक तो पृथ्वी का घूर्णन, घूर्णन के साथ द्रव्य अवस्था में मौजूद बाहरी कोर, साथ ही साथ बाहरी कोर का तापमान कैसा है? बाहरी कोर का तापमान है अधिक, अधिक ताप। देखो तापमान अगर अधिक नहीं होता तो द्रव्य अवस्था में नहीं होती, तो हाँ चाहो तो आप इन दोनों को एक ही बात मान सकते हो, लेकिन मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए मैंने दोनों को अलग अलग लिखा है। पृथ्वी घूम रही है, वो द्रव्य अवस्था में तापमान अधिक है और साथ ही साथ उसमें क्या मौजूद है? उसमें लोहा मौजूद है। क्या मौजूद है? लोहा उसमें मौजूद है। इस कारण पृथ्वी में किस प्रकार की स्थिति उत्पन्न हो गई? चुंबक जैसी। आपने एक शब्द सुना होगा जनरेटर, सुना है जनरेटर? जनरेटर का मतलब क्या होता है? देखो जनरेटर का मतलब अगर मैं आपको एकदम बेसिक समझाऊं तो ऐसा कोई साधन जो क्या कर सकता है, जनरेट कर सकता है। जनरेट मतलब क्या होता है? उत्पत्ति कर सकता है किसी चीज की। तो जनरेटर क्या कर सकता है? उत्पत्ति कर सकता है किसी भी चीज, किसी चीज की, है ना। जिसका जनरेटर होगा वो उसकी उत्पत्ति करेगा। अच्छा मुझे बताइए क्या मनुष्य भी जनरेटर है? तो मनुष्य मनुष्यों का जनरेटर तो है ही ना। क्यों भाई? अगर हम नहीं होते तो आने वाले मनुष्य कैसे होते? भाई जैसे भारत के लोग तो बहुत अच्छे से जानते हैं, 140 करोड़ लोग हम हो गए हैं, तो वो कैसे हुए? हम काम कर रहे हैं जनरेटर की ऐसे है ना, फटाफट फटाफट हम जल्दी से जनसंख्या में वृद्धि कर रहे हैं, तो मनुष्य भी जनरेटर है। और वैसे अगर बहुत ही नॉर्मली यूज में मैं बताऊं आपको तो जनरेटर आप और मैं जानते हैं कि जब शादियां होती हैं, शादियों में एक बड़ा सा कुछ यंत्र आता है जिसको घुमाया जाता है, जिसमें डीजल डाला जाता है, उस डीजल से बिजली बनती है और बिजली से जो शादियों में लगने वाली लाइटें वो जल जाती हैं। तो वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर हुआ। वो कौन सा जनरेटर हुआ? उसको आप बोलोगे इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर। क्या बोलोगे? Electricity generator. ऐसा जनरेटर जो इलेक्ट्रिसिटी बिजली पैदा करे, बिजली की उत्पत्ति करे, उसको आप कौन सा जनरेटर कहोगे? Electricity generator. अब आप जनरेटर की हम लोग हालांकि वर्किंग नहीं समझेंगे, क्या होता है, क्या होता है रोटर, क्या होती है मोटर, ये चीज समझने की नहीं है। लेकिन एक चीज को बोला जाता है डायनेमो। क्या बोला जाता है? डायनेमो। अभी डायनेमो क्या होता है? देखो आप UPSC के लिए भी जब पढ़ाई करते हैं तो दो शब्द आपको बहुत परेशान करते हैं। वो दो शब्द कौन से होते हैं? वो दो शब्द होते हैं, एक कुछ टॉपिक जिनको आप बोला जाता है स्टैटिक और कुछ टॉपिक जिनको बोला जाता है डायनेमिक।
डायनेमिक मतलब जिनको आप समसामयिक या करंट अफेयर्स बोलते हैं, उनको डायनेमिक बोला जाता है। ये लगातार बदल रहे हैं, ये लगातार बदल रहे हैं। और स्टैटिक, जैसे हिस्ट्री को ये माना जाता है कि वो एक स्टैटिक सब्जेक्ट है, हिस्ट्री में अगर कहीं पे कहीं खुदाई नहीं हुई तो ये माना जाता है कि उसमें लगभग वही प्रश्न आएंगे। अब अकबर को आप बदल तो सकते नहीं हो, अकबर अकबर ही रहेगा, तो वो कैसा सब्जेक्ट है? स्टैटिक। डायनेमिक जैसे अर्थशास्त्र है, वो कैसा सब्जेक्ट माना जाता है? डायनेमिक सब्जेक्ट। वो लगातार उसमें बहुत सारे बदलाव आ रहे हैं, वो चेंज हो रहा है, वो करंट अफेयर्स। डायनेमो का मतलब भी यही होता है। अभी डायनेमो का मतलब आप सिर्फ ये समझिए कि ऐसी कोई ऐसी कोई वस्तु जो लगातार घूम रही है, जो लगातार घूम रही है उसको आप क्या बोलोगे? डायनेमो। क्या पृथ्वी लगातार घूम रही है? पृथ्वी लगातार घूम रही है। तो पृथ्वी लगातार घूम रही है, इसकी वजह से क्या बन रहा है? चुंबक बन रहा है। तो इस चीज को हम बोलते हैं, इस चीज को आप और मैं किस नाम से जानते हैं? भू डायनेमो। किस नाम से जानते हैं? भू डायनेमो। इसके कारण पृथ्वी में क्या आता है? अगर पृथ्वी का डायनेमो नहीं होता तो पृथ्वी में कौन सी विशेषताएं नहीं होती? चुंबक जैसी विशेषताएं, जिनको चुंबकत्व कहा जाता है। तो आशा करता हूं आप ये समझ गए होंगे कि पृथ्वी में चुंबकत्व कैसे आया। अब इससे होता क्या क्या है, इससे होता क्या क्या है। आपने एक इंस्ट्रूमेंट का नाम सुना होगा, एक यंत्र का नाम सुना होगा जिसको बोलते हैं कंपास। देखो दो चीजों, तीन चीजों को आप बेसिकली कंपास बोलोगे। कंपास आप किसको बोलोगे? किसी को बुला रहे हो अपने पास तो आप उसको क्या बोलोगे? कंपास, भाई पास में आ जा। या जिसको भी बुला रहे हो उसको बोलोगे भाई पास में आ जा। दूसरी चीज कंपास प्रकार को भी बोला जाता है। और तीसरी चीज कंपास एक यंत्र होता है, एक ऐसा गोल सा यंत्र होता है जिसमें यहाँ पे आप देखोगे आपको निडल देखने को मिलेगी, एक ऐसी निडल देखने को मिलती है और उसमें कुछ इस तरह की मार्किंग आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे मानो जैसे लिखा हुआ है नॉर्थ, यहाँ पे लिखा हुआ है साउथ, यहाँ पे लिखा हुआ है ये नॉर्थ है, ये साउथ है, तो अपने आप क्या हो जाएगा, ये वेस्ट हो जाएगा। और यहाँ पे लिखा हुआ है ईस्ट। इस प्रकार के उसमें बहुत सारी मार्किंग होती है। आपके मोबाइलों में भी होता है ना, मोबाइलों में भी अगर आप सर्च करोगे, आपके पास स्मार्टफोन है तो उसमें कंपास अगर आप सर्च करोगे तो कंपास ऐसा आ जाएगा। ये क्या बताता है? ये दिशा बताता है, दिशा बताएगा कि कौन से दिशा में आप लोग आगे बढ़ रहे हो या इस तरफ कौन सी दिशा है। अब ये दिशा कैसे बता पाता है? सोचो अगर पृथ्वी में चुंबक नहीं होती तो ये जो निडल है, ये जो निडल आपको दिख रही को मिल रही है, ये विचलित ही नहीं होती, ये अपने स्थान पर स्थिर रहती।
लेकिन चूंकि पृथ्वी पे क्या है, पृथ्वी में चुंबक है, और चुंबक के ध्रुव की तरफ मानो यहाँ पे इसका ये चुंबक पृथ्वी का कौन सा ध्रुव आपको देखने को मिल रहा है या कौन सी दिशा आपको देखने को मिल रही है, उत्तर देखने को मिल रही है। यहाँ पे भी, यहाँ पे ये चुंबक का एक निडल है और चुंबक की जो निडल है यहाँ पे समझिए आप, ये उत्तरी, ये भी उत्तर होता, ये भी नॉर्थ होता। तो अगर आप नॉर्थ डायरेक्शन में जाते तो ये आपको यहाँ बता देता, अगर आप ईस्ट में जाते तो आप मतलब पूरब में जाते तो यहाँ बताता, दक्षिण में जाते तो यहाँ बताता, और पश्चिम में जाते तो यहाँ बताता। तो अगर दिशाओं का निर्धारण करना है आपको तो इस दिशा के निर्धारण की मॉडर्न टेक्नोलॉजी को आप लोग क्या कहते हैं, जीपीएस कहते हैं, जीपीएस। तो जीपीएस हमने देखा था अक्षांश और देशांतरों पर आधारित है, साथ ही साथ पृथ्वी के चुंबकत्व पे भी आधारित है वो। अगर चुंबकत्व नहीं होता तो हमको दिशाओं का ज्ञान नहीं हो सकता था। साथ ही साथ आपको पता होगा एक चीज हमने पढ़ी थी, आपको याद हो तो हमने पढ़ा था ध्रुवीय ज्योति, पढ़ी थी ध्रुवीय ज्योति, जिसको हमने नाम दिया था aurora, aurora australis, aurora borealis, याद होगा आपको। तो जो अरोरा हमने देखा था वो कहाँ पाए जाते हैं, हमने बोला था कि सर ये मिलते हैं हमको जनरली ध्रुवों पर। और कौन से कण थे वो वो कुछ जो सौर ज्वाला के कौन से कण थे, आवेशित कण थे। ये जो सौर ज्वाला के आवेशित कण हैं ये पृथ्वी के पृथ्वी के जब चुंबकीय क्षेत्र में आ जाते हैं, पृथ्वी के कौन से क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र में आ जाते हैं, तो ये कुछ क्रियाएं करना शुरू कर देते हैं जिसके कारण क्या मिलती है आपको, ध्रुवीय ज्योतियां मिलती हैं। तो समझ में आ रहा है कि पृथ्वी का चुंबकत्व कैसे आया और वो क्या-क्या करता है, ठीक है। तो मेन जो काम है वो इसका ये है कि हम लोगों को डायरेक्शन ये बता देता है। यहां तक कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। अब चलते हैं आगे की ओर। ये हमने पढ़ा था प्रत्यक्ष स्रोत और अप्रत्यक्ष स्रोत, इसमें हमने खनन देखा था, प्रवेदन देखा था, ज्वालामुखी देखा था और उपस्थित भ्रंश कहाँ पे उपस्थित, भूपर्पटी पे। भूपर्पटी पे अगर कोई भ्रंश है या क्रैक जिनको आप बोलोगे तो वहां से भी कुछ अगर पदार्थ बाहर निकल रहा है तो पृथ्वी के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। ये जिसकी मैं बार बार बात कर रहा था, डीप ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट, उसको बोला जाता है गहरे समुद्र में प्रवेदन परियोजना। ये शुरू हुई थी 1968 में और इसी तरीके का एक और प्रोजेक्ट शुरू हुआ था 2003 में। ये कुछ अप्रत्यक्ष स्रोत जो आपको पता है। अच्छा, अब मेरे को ये बताओ, ये उल्का पिंड उल्कापिंड अप्रत्यक्ष है या प्रत्यक्ष है, या यहाँ पे उल्कापिंड लिखा हुआ सही है, यहाँ पे यहाँ पे कुछ और लिखा होना चाहिए था। अगर कुछ और लिखा होना चाहिए था तो वो क्या होना चाहिए था। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र का अगर अध्ययन करोगे आप तो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का अध्ययन करोगे तो ये भी अप्रत्यक्ष स्रोत है। और गहराई के साथ तापमान व दाब में अगर वृद्धि हो रही है या तापमान और दाब का अध्ययन करोगे तो वो भी कैसा स्रोत है, अप्रत्यक्ष स्रोत है। हमने इसके बाद बात करी थी भूकंपीय तरंगों के बारे में। भूकंपीय तरंगें क्या होती हैं, हम मैं कल भी आपको बता रहा था कि भूपर्पटी भूपर्पटी किससे बनी हुई है, बहुत सारी प्लेटों से बनी हुई है। किससे बनी हुई है, प्लेटों से बनी हुई है। वो खाने वाली प्लेट नहीं है ना, खाने वाली प्लेट नहीं है, दूसरी तरह की प्लेट है। प्लेटों के बीच निर्मित ऊर्जा क्या है, ये निर्मित ऊर्जा, इसका क्या हो गया, अचानक से उत्सर्जन हो गया और उत्सर्जन के कारण क्या आ जाएगा, भूकंप आ जाएगा। और यह जब ऊर्जा का उत्सर्जन होगा तो किस तरीके से होगा, हमने देखा था ये होता है तरंगों के माध्यम से, तरंगों के माध्यम से। तो इन्हीं तरंगों को जो इस भूकंपीय ऊर्जा से आपको मिली या इस ऊर्जा से जिससे भूकंप आया, ये जो ऊर्जा ये किस प्रकार चलती है, तरंगों के माध्यम से चल रही है। तो इन्हीं को हम क्या बोलेंगे, भूकंपीय तरंगे बोलेंगे। हमने ये भी देखा था कि भूकंपीय तरंगे दो प्रकार की देखने को मिलती है। कौन कौन सी थी भूकंपीय तरंगे, आपको याद है, निकाय तरंगे और सतही तरंगे। या इसी को हम हमने बोला था कौन सी तरंग, बॉडी वेव्स, और दूसरी हमने बोला था सरफेस वेव। कौन सी वेव, सरफेस वेव। हमने ये भी देखा था कि हमको चूंकि पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में पढ़ना है तो हमारे लिए सरफेस वेव ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। कौन सी वेव इंपॉर्टेंट है, बॉडी या निकाय तरंगे। हमने देखा था ये दो प्रकार की होती है, पी तरंगे और एस तरंगे, प्राइमरी तरंग और द्वितीयक तरंग। हमने प्राइमरी तरंग जब हम पढ़ रहे थे तो हमने देखा ये इस पृथ्वी पे सबसे पहले पहुंच जाती है। क्यों पहुंच जाती है, क्योंकि इनकी गति सर्वाधिक होती है। और ये किस प्रकार किस प्रकार गति करती है, तो आप देखोगे ये किस प्रकार गति कर रही है, ये इसमें पदार्थ के कण उसी प्रकार गति करेंगे जिस उसी दिशा में गति करेंगे जिस दिशा में तरंग आगे की ओर बढ़ रही है। साथ ही साथ हमने ये भी देखा था कि इसको किस प्रकार की तरंग बोले हुए आप, अनुदैर्ध्य तरंग आप बोलोगे। अच्छा, आप क्या मुझे बता सकते हो कि ये जो अनुदैर्ध्य तरंग है ये प्रकाश जैसी तरंग है या ध्वनि जैसी तरंग है, बताओ मुझे आप कमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ हमने एस तरंग देखा था, ये पृथ्वी पे पी तरंग के बाद आपको पहुंचने को मिलती है। इसका तरंग दैर्ध्य ज्यादा था या कम था, इसका तरंग दैर्ध्य कम था, इसका तरंग दैर्ध्य ज्यादा था, इसका तरंग दैर्ध्य ज्यादा था। साथ ही साथ हमने ये भी देखा था ये किस प्रकार की तरंग है, ये अनुप्रस्थ प्रकार की तरंग है। अच्छा, पी तरंगे किन किन माध्यमों से गुजर सकती है, हमने देखा था पी तरंगे सर सॉलिड से गुजर सकती हैं या मैं कहूँ ठोस।
ठोस से भी होके गुजर सकती हैं, साथ ही साथ द्रव से होके भी गुजर सकती हैं और गैस से होके भी ये गुजर सकती हैं। लेकिन जो एस तरंग है वो केवल कौन से माध्यम से होके गुजर सकती है? वो केवल ठोस माध्यम से होके गुजर सकती है। ये बातें हमने करी थी। देखो आ, मैं आपको अभी बता देता हूँ, हालांकि हमारे काम का है नहीं। जो सतही तरंगे होती हैं वो भी दो प्रकार की होती हैं। एक को बोला जाता है एल तरंग, दूसरे को बोला जाता है आर तरंग। एल तरंग का मतलब है लव तरंग, लव है ना, प्रेम। हालांकि आप जब हम आगे पढ़ेंगे तो भूकंप जब पढ़ेंगे तो हम देखेंगे जो सतही तरंगे होती हैं सबसे ज्यादा जिससे नुकसान होता है वो कौन सी तरंग होती है? सतही तरंगे। लेकिन इसका नाम क्या है? लव। तो लव से सबसे ज्यादा नुकसान होता है ना भूकंप में। जीवन में क्या होता है ये मुझे लगता है कि आपके पास काफी अनुभव होगा अपने अपने लव का, अपने अपने प्रेम का, तो बता सकते हो आप कि क्या उन्होंने बहुत नुकसान आपको पहुंचाया या अभी तक है आपके साथ। तो जो लव तरंगे होती हैं बहुत नुकसान पहुंचाती हैं ना, इसी से आपकी बिल्डिंगें गिरती हैं और ये सब चीजें जो होती हैं। साथ ही साथ रेले तरंगे दो प्रकार की कौन सी तरंगे हैं? सतही तरंगे, एक है एल तरंग, दूसरा है आर तरंग। एल तरंग का मतलब लव तरंग और दूसरे का मतलब है रेले तरंग। अभी हमको इतना ही पढ़ना है, इससे ज्यादा अभी आपको आवश्यकता नहीं है। ये बात हो गई जी कि थी हमारी भूगर्भीय तरंगे दो प्रकार की, भूगर्भीय तरंगे और धरातलीय तरंगे। फिर हमने बात करी थी किनकी, भूगर्भीय तरंगों की, भूगर्भीय बॉडी वेव्स जो प्राथमिक तरंग भी हैं और द्वितीयक तरंगे भी हैं। फिर हम पी वेव की बात कर रहे थे। पी वेव में हमने देखा था कि सबसे तीव्र ये आपको देखने को मिलेंगी, इनकी जो स्पीड है वो कितनी है, पाँच से चौदह है। पृथ्वी पर सबसे पहले पहुंचती है, ध्वनि तरंगों की जैसी होती है, पदार्थों को धकेलती तथा खींचती हैं, धकेलती तथा खींचती हैं, इसीलिए इनका नाम हमने क्या रख दिया, संपीड़नीय या कंप्रेशनल। कंप्रेशन मतलब कंप्रेस कर रही है लगातार। कण उसी दिशा में गति कर रहे हैं जिस दिशा में कौन तरंग गति कर रहा है। तरंग दैर्ध्य बहुत क्या होगा इसका, कम होगा। और किन किन माध्यमों से गुजर सकती है, ठोस, द्रव्य और गैस से होकर गुजर सकती है। हमने द्वितीयक और सेकेंडरी वेव्स हमने पढ़ा था, उसमें हमने पढ़ा कि इसकी जो स्पीड आप देख रहे हो आपको पी तरंगों से कम देखने को मिल रही है। साथ ही साथ कण की गति की दिशा अगर आप देखोगे तो कैसी है, तरंग की गति के लंबवत आपको देखने को मिलेगी। ये किस प्रकार की तरंगें, अनुप्रस्थ तरंगे, और अनुप्रस्थ के होने के साथ साथ ये प्रकाश की तरंगों की जैसे कार्य करती हैं। इनको अपरूपण तरंगे भी कहते हैं। अपरूपण इसलिए कहते हैं क्योंकि क्या करेगी, रूप को परिवर्तित कर देंगे, इसलिए अपरूपण इनको कहोगे। और ये द्रव्य में संचरण नहीं होता, मतलब सिर्फ किसमें संचरण होगा इनका, सिर्फ ठोस में इनका संचरण आपको देखने को मिलेगा। धरातलीय तरंगे जिनको हमने अभी बात कर रहे थे, दो प्रकार की होती हैं, रेले तरंगे और लव तरंग।
हमने अवलोकन करके ये हमने वो एक्सपेरिमेंट जब किया जिसमें हमने पी और एस वेव दोनों को गुजारा पृथ्वी से, तो हमने क्या पाया कि पी तरंग सबसे पहले कहाँ पे मिली, सिस्मोमीटर पे। अब देखो कल मैंने देखा था कि कुछ लोगों को कंफ्यूजन था कि ये सर दो चीजें, हमने दो नाम सुने हैं, क्या होता है सिस्मोमीटर, सीस्मोग्राफ, और एक और चीज होती है वो आपने नहीं पूछी थी, वो मैं ही बता देता हूं आपको क्या होती है। एक और आप देखोगे तो एक आपको देखने को मिलेगा सीस्मोलॉजी। देखो अगर कहीं पे भी सीस्म आपको लिखने को मिल जाए, या अंग्रेजी में मैं कहूँ सीस्मिक, अंग्रेजी में क्या कहूँ सीस्मिक। सीस्मिक का मतलब होता है कुछ ऐसी चीज जो किससे संबंधित है, भूकंप से संबंधित है। किससे संबंधित है, भूकंप से संबंधित है। इसीलिए भूकंप वाले क्षेत्र को हम लोग, अगर आप अंग्रेजी के अखबार पढ़ोगे तो उसमें बहुत बार ये लिखा होता है कि वहां पे क्या आपको देखने को मिली है, वहां पे सीस्मिक एक्टिविटी। इसका मतलब सीस्मिक मतलब वो चीज किससे संबंधित है, सीस्मिक, और सीस्मिक मतलब क्या है, भूकंप से संबंधित। तो भूकंप से संबंधित कुछ चीजें आपको देखने को मिली है तो वो सीस्मिक एक्टिविटी। ऐसी विषय, ऐसा विषय, लॉजी का मतलब यहाँ पे विषय है, ऐसा विषय जो किसके बारे में अध्ययन करेगा, जो भूकंप के बारे में अध्ययन करेगा, उसको आप सीस्मोलॉजी कहोगे। अब भूकंप को आपको पता है मापा जाता है, भूकंप को मापा जाता है ना, रिएक्टर रिक्टर स्केल होता है। हम दो प्रकार के स्केल भी पढ़ेंगे आगे, रिक्टर स्केल और मर्कली स्केल। तो रिक्टर स्केल भूकंप को मापता है, और जब भूकंप को मापता है तो हम कहते हैं ना, जैसे अभी तुर्की में जो भूकंप आया वो सात दशमलव दो रिक्टर स्केल जितना भूकंप था। तो जब भूकंप को मापा जाता है इसके लिए का एक हम इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, उसको आप क्या बोलोगे, उसको आप बोलोगे सीस्मोमीटर। सीस्मोमीटर, मीटर का मतलब ही क्या होता है, मीटर का मतलब होता है मापना। जैसे स्पीडोमीटर, स्पीडोमीटर आपकी गाड़ी में लगा है, एक्टिवा में लगा है, बाइक में लगा है, कार में लगा है। मीटर वो क्या करता है, स्पीडोमीटर स्पीड को मापता है। सीस्मोमीटर सीस्मिक एक्टिविटी को मापेगा, सीस्मिक गतिविधियों को मापेगा, और सीस्मिक मतलब भूकंप, तो भूकंप को मापने वाला मीटर क्या होगा, सीस्मोमीटर। जब आप स्पीडोमीटर में देखते हो तो आप में आपको स्पीड दिखाई देखने को मिलती है। इसी प्रकार आप देखो कि बैरोमीटर होता है, बैर मतलब B A R O, barometer.
बैरोमीटर का मतलब है वो किसको मापेगा? प्रेशर को मापेगा, क्योंकि प्रेशर के अगर आप इकाई देखोगे तो बार देखने को मिलेगी, एक बार का प्रेशर है, दो बार का प्रेशर है, तो बार प्रेशर की चूंकि इकाई है तो ऐसा जो मीटर वो किसको मापे? प्रेशर को मापे, दाब को मापे, तो आप उसको बैरोमीटर कहोगे। सब में तो इकाइयां होती हैं, हम आसानी से माप सकते हैं। लेकिन जो सीस्मोमीटर होता है, जो सीस्मोमीटर होता है वो भूकंप को मापने के बाद आपको क्या देता है? एक ग्राफ देता है। आपको क्या देता है? एक ग्राफ देता है। उसमें इस प्रकार की कुछ कुछ, जैसे ईसीजी आपने कभी अगर करवाई है ईसीजी, तो ईसीजी की रिपोर्ट जैसे आती है इस प्रकार की उस तरंगे आती हैं वहां पे भी, तो ऐसी तरंगे आपको सीस्मोमीटर बना के देता है। और किस पे देता है? वो ग्राफ पे देता है। तो जो बन के आता है उसको आप क्या बोलोगे? उसको आप बोलोगे सीस्मो, क्या बोलोगे? सीस्मोग्राफ। क्या बोलोगे? सीस्मोग्राफ। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत इजी सी चीजें थी, डाउट नहीं होना चाहिए ना। तो पी तरंगे सीस्मोमीटर पर सबसे पहले दर्ज की गई, मतलब पी की रफ्तार, पी की स्पीड सबसे तेज है। पी तरंगे पृथ्वी के संपूर्ण आंतरिक भाग से होकर गुजरी, मतलब पी तरंगे आप देखोगे भूपर्पटी से होके भी गुजरी हैं, Mantle से होके भी गुजरी हैं तथा कोर से होके भी गुजरी हैं। भूकंप के अधिकेंद्र से 105 डिग्री से 145 डिग्री के मध्य आपको कौन सी तरंग देखने को नहीं मिली? पी तरंग देखने को नहीं मिली। क्यों नहीं मिली? क्योंकि माध्यम बदल गया। माध्यम बदल गया मतलब विमांग माध्यम, और जब विमांग माध्यम में तरंगे चलेंगी तो क्या होगा? वो तिरछी हो जाएंगी, अपने मार्ग से विचलित हो जाएंगी। 145 डिग्री के बाद पी तरंगे फिर से दर्ज की गई। याद कीजिए आंतरिक जो कोर है अब उससे निकल रही है और रफ्तार भी बहुत तेज हो गई है उनकी। एस तरंगों को पी तरंगों के बाद दर्ज किया गया, मतलब एस की जो रफ्तार है, एस की जो स्पीड है वो पी से कैसी है? पी से कम है, पी की ज्यादा है। और 105 डिग्री के बाद एस तरंगे दर्ज नहीं की गई। क्यों नहीं की गई थी? क्योंकि बाहरी कोर से अब गुजरना था और बाहरी कोर किसकी बनी हुई है? द्रव्य की बनी हुई है। ये बात हमारी हो चुकी थी। हमने ये डायग्राम बनाने को बोला था आपको, उम्मीद करता हूं आपने बना लिया होगा। अब आप समझ भी गए होंगे छाया क्षेत्र क्या होते हैं। निष्कर्ष हमने ये निकाला कि बाह्य कोर कौन सी अवस्था में, तरल अवस्था में, तथा आंतरिक कोर कौन सी अवस्था में है, आंतरिक कोर ठोस अवस्था में है। इस आधार पे हमने ये बोला कि पृथ्वी की तीन परतें हैं। पहला जिसको नाम दिया गया भूपर्पटी, जिसपे हम लोग हैं अभी, जिसको Crust बोला जाता है, एकदम बाहर की सतह। दूसरी को हमने नाम दिया Mantle और तीसरी को नाम दिया क्रोड या कोर। कोर जो केंद्र के बिल्कुल नजदीक आपको देखने को मिलेगी, Mantle, Mantle भूपर्पटी और कोर के बीच मिलेगी, और भूपर्पटी एकदम सतह पे जो आपको देखने को मिलेगी।
ये ऐसा कुछ डायग्राम आपको देखने को मिलेगा। केंद्र के पास सबसे आपको क्या देखने को मिल रही है, कोर आपको देखने को मिल रही है। केंद्र से एकदम बाहर आपको क्या देखने को मिल रही है, Mantle आपको देखने को मिल रही है। और एकदम सतह पे आप देखोगे तो आपको क्या देखने को मिल रही है, भूपर्पटी आपको देखने को मिल रही है। ये पृथ्वी की आंतरिक संरचना का चित्र है। इस चित्र को हम लोग इस प्रकार बनाते हैं। इसमें आप असंबद्धता या जिसको विच्छिन्नता भी बोला जाता है, हमने कल देखा था विच्छिन्नता, आपको वो शायद याद भी हो। हमने क्या बनाया था, सी एम, सी एम के बाद क्या था आप मुझे बताइए लिख के, सी एम के बाद क्या था। तो हमने देखा था लेहमैन, गटनबर्ग, रैपिटी, मोहरविक और एक और कौन सी रह गई इसमें, कोनार्ड। कौन सी रह गई, कोनार्ड इसमें रह गई। तो हमने कोनार्ड से शुरू किया था, कोनार्ड, मोहरविक, रैपिटी, गटनबर्ग और लेहमन, ये सब क्या थी, असंबद्धता थी। अब आप जब हम लोग पढ़ते हैं कि सबसे ऊपरी परत भूपर्पटी है, सबसे ऊपरी परत कौन सी है, भूपर्पटी है। तो इस चित्र को इस प्रकार बनाया जाता है। देखिए पृथ्वी की ये त्रिज्या है जो कितनी है, 6370 किलोमीटर। ये क्या है, पृथ्वी की त्रिज्या। इस डायग्राम को जब बनाया जाता है तो आप देखेंगे कुछ इस प्रकार ये चित्र आपको अपनी किताबों में देखने को मिलेगा। ये जो ऊपर वाला जो आपको हिस्सा देखने को मिल रहा है, इसको आप किस नाम से कहोगे, ये है आपकी भूपर्पटी। क्या है, भूपर्पटी। भूपर्पटी के बाद आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको देखने को मिलेगा Mantle, और Mantle के बाद आपको देखने को क्या मिलेगी, कोर। फिर हमको तो ये भी पता है कि इन सबके भी कुछ ना कुछ हिस्से हैं, जैसे कोर का आंतरिक कोर और बाहरी कोर, ऊपरी Mantle निचली Mantle, ऊपरी भूपर्पटी और निचली भूपर्पटी। लेकिन आपके मन में ये डाउट आना चाहिए कि सर आपने डायग्राम ऐसा क्यों बनाया। ये डायग्राम बच्चों देखो ऐसा इसलिए बना है, यहाँ पे आप देखोगे तो इस तरीके का कुछ नीला रंग आपको देखने को मिलेगा। जो आपका भूपर्पटी वाला हिस्सा है, जो आपका भूपर्पटी वाला हिस्सा है, इसको मैं दो भागों में बांट सकता हूं। इसको आप कहीं कहीं आपको देखने को मिलेंगे महासागर और कहीं कहीं आपको देखने को मिलेंगे महाद्वीप।
महाद्वीप। तो वो हिस्सा जहां पे महाद्वीप हैं वो ऊंचाई पे बनाए गए हैं और वो हिस्सा जहां पे महासागर है वो नीचे बनाए गए। तो इसलिए ये डायग्राम कुछ इस प्रकार बनता है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बाकी आपको पता ही है, सबसे पहले कौन सी, कोनार्ड, कोनार्ड के बाद मोहरविक, मोहरविक के बाद हमने कौन सी पढ़ी थी कमेंट सेक्शन में बताइए। सीएम के बाद क्या पढ़ा था, आरजीएल पढ़ा था। सीएम के बाद क्या पढ़ा था, आरजीएल हमने पढ़ा था। तो सीएम के बाद क्या है, आरजीएल है। सीएमआर, ये मिलेगी आपको जी और यहाँ पे आपको एल। सी से हमने पढ़ा था कोनार्ड असंबद्धता, मोहरविक असंबद्धता, रैपिटी, गटनबर्ग और लेहमन। ये सब चीजें आपको याद हैं बहुत अच्छे से, ये मुझे पता है। अब थोड़ा थोड़ा हम लोग किसके बारे में पढ़ लेते हैं, Crust के बारे में, Mantle के बारे में और कोर के बारे में। बस इतना ही है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। जब हम Crust को पढ़ते हैं या जिसको भूपर्पटी बोला जाता है, ये पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत है। हाँ सर, सबसे ऊपरी जिस पे हम खड़े हैं वो यही है, तथा सबसे पतली भी है। सबसे पतली क्यों है वो अभी आपको समझ में आ जाएगा। हमको पता है कि भूपर्पटी को दो भागों में विभाजित किया जाता है, पहला ऊपरी भूपर्पटी और दूसरा निचली भूपर्पटी। तथा हल्के सिलिकेट, हमको ये भी पता है भूपर्पटी किसकी बनी हुई है, हल्के पदार्थों की। और वो हल्के पदार्थ कौन से हैं, देखो उनको बोला जाता है हल्के सिलिकेट। सिलिका, एल्यूमिनियम, जिसे पहले सियाल के रूप में भी जाना जाता था। देखो सियाल क्यों कहेंगे इसको, सिलिकॉन, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम, इन दोनों को अगर मैं मिला दूं तो इसको आप बोलोगे सियाल। ये आजकल हालांकि बहुत ज़्यादा प्रचलन में नहीं है। ये सिल, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम सियाल के रूप में भी जाना जाता है, जबकि भारी सिलिकेट सिलिका और मैग्नीशियम को आप क्या कहोगे, सिलिका और मैग्नीशियम को, सिलिका और मैग्नीशियम, यहाँ पे सिलिकॉन है ये और ये मैग्नीशियम है, तो इसको बोला जाता है इन दोनों को मिक्स करके सीमा, सीमा। आप हमेशा एक चीज याद रखना कि जो एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम है वो हल्का है किसके मुकाबले, मैग्नीशियम के मुकाबले। इसका मतलब अगर इसके साथ मैं सिलिकॉन जोड़ूं और इसके साथ भी सिलिकॉन जोड़ूं तो भारी कौन सा होगा, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम या सिलिकॉन और मैग्नीशियम। तो सीमा, सीमा भारी है किसके मुकाबले, सियाल के मुकाबले।
अच्छा, भारी चीज नीचे होती है या हल्की चीज नीचे होती है? तो हमें पता है हल्की चीज हमेशा ऊपर होगी और भारी चीज नीचे होगी। तो सीमा आपको नीचे देखने को मिलती है और सिलिका और एल्यूमिनियम सियाल आपको ऊपर को देखने को मिलेगी। और पहले ये माना जाता था कि सीमा चूंकि भारी है इसलिए महासागर जो है, महासागर जो है वो सीमा से बने हैं, तथा सियाल चूंकि हल्की है इसलिए जो महाद्वीप हैं, जो महाद्वीप हैं वो किसके बने? सियाल के। ये पहले माना जाता था, इसलिए आप देखेंगे भी स्लाइड में भी क्या लिखा हुआ है, <clears throat> सिलिका और मैग्नीशियम सीमा के रूप में जाना जाता है, महासागर बनाते हैं। ये जो वर्गीकरण है सुएस ने दिया था, 1831 के आसपास दिया था, लेकिन यह वर्गीकरण अब प्रचलित नहीं है, अब ये वर्गीकरण प्रचलित नहीं है। अब अब किस तरह से हम इसको मानते हैं कि जो लाइटर, जो हल्के, लाइटर मतलब हल्के, या हल्के अगर कोई भी पदार्थ होंगे तो आप उनको क्या कहोगे? फेल्सिक। क्या कहोगे? फेल्सिक। अब बस ऐसा समझ लो कि हल्के पदार्थों को अभी हमको क्या कहना है? फेल्सिक। हालांकि मैं आपको ये बता भी दूंगा आगे जब हम चट्टानों के बारे में और पढ़ेंगे कि फेल्सिक क्या होते हैं, लेकिन अभी इतना सा समझ लीजिए कि हल्कों को आप क्या कहोगे? फेल्सिक कहोगे। सोडियम, पोटेशियम, एल्यूमिनियम, सिलिकेट चट्टानें जैसे ग्रेनाइट महाद्वीप बनाती हैं। कौन सी चट्टानें महाद्वीप बनाएंगी? फेल्सिक चट्टानें। फेल्सिक चट्टानों का मतलब क्या है? ऐसी चट्टानें जो कैसी हैं? हल्की हैं। हल्की चट्टानें किसकी बनी होंगी? सोडियम की बनी होंगी, पोटेशियम की बनी होंगी, एल्यूमिनियम की बनी होंगी और तथा सिलिकेट्स की बनी होंगी। ऐसी चट्टानें, और जिनका एग्जाम्पल भी इसने दे रखा है क्या? ग्रेनाइट। क्या? ग्रेनाइट किसका निर्माण करती है? महाद्वीप का। तो हमको एक चीज ये समझ में आई, क्या समझ में आई कि जो महाद्वीप है, जो महाद्वीप है, कितने महाद्वीप है पृथ्वी पर टोटल? कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए आप। महाद्वीप हल्के चट्टानों से निर्मित है। हल्के चट्टानों से निर्मित होने का मतलब ये किससे निर्मित है? ये निर्मित है फेल्सिक। किससे? फेल्सिक चट्टानों से। फेल्सिक चट्टानों में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा? आपको सिलिकॉन देखने को मिलेगा, आपको पोटेशियम देखने को मिलेगा, साथ ही साथ आपको एल्यूमिनियम देखने को मिलेगा, आपको मैग्नीशियम देखने को मिलेगा। और इन सब से क्या कोई चट्टान बनती है? हाँ, इनसे चट्टान बनती है। उन चट्टानों का फेल्सिक चट्टान का हो गया, वो हल्की होती है और उनसे किसका निर्माण होता है? महाद्वीप का। इसीलिए आप कहते हो जो महाद्वीप हैं वो किस चट्टान से बने हुए हैं? वो ग्रेनाइट की चट्टान से बने हुए हैं। महाद्वीप कौन सी चट्टान से बने हुए हैं? ग्रेनाइट की चट्टान से। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हमारे लिए ना, आगे बहुत काम में आएगी हमारे। ग्रेनाइट से बने हुए कौन? महाद्वीप। तो घर वाले कभी कहे ना कि घर में ग्रेनाइट लगा लेते हैं, मार्बल लगा लेते हैं, तो उनको बता दीजिएगा कि भाई पृथ्वी पे जिस चीज पे हम लोग रह रहे हैं, हम महाद्वीप पे रह रहे हैं और महाद्वीप की चट्टानें किससे बनी हुई हैं? ग्रेनाइट से बनी हुई हैं। तो घर में ग्रेनाइट लगा के खर्चा क्यों करना है, है ना? समझदार है आप, बता दीजिएगा सबको।
दूसरी ओर समुद्री भूपर्पटी बेसाल्ट की तरह, बेसाल्ट की बनी हुई है और ये कैसी है, थोड़ी मोटी है। और बेसाल्ट को आप किसको कहोगे, मैफिक। मैफिक जिसमें आपको क्या मिलेगा, कुछ आयरन मिलेगा, कुछ मैग्नीशियम सिलिकेट देखने को मिलेंगे। ठीक है, ये कहने की कोशिश कर रहा है जो महासागर की चट्टान है, जो महासागर की चट्टान है, ये जो महासागर की चट्टान आपको देखने को मिल रही है किसकी बनी हुई है, ये बनी हुई है बेसाल्ट की। जैसे ग्रेनाइट होता है ऐसे बेसाल्ट भी एक चट्टान है। बेसाल्ट कैसी चट्टान होगी हमको समझ में आ रहा है, अगर महासागरों को बना रही है तो भारी होगी, इसीलिए इसको बोला जाता है मैफिक। क्या बोलोगे, मैफिक। मैफिक क्या होते हैं ये, ये आगे मैं आपको जब चट्टान हम पढ़ेंगे तब मैं बताऊंगा मैफिक क्या होता है, फेल्सर क्या होता है। लेकिन अभी आप इतना समझिए, भारी चट्टानों को आप क्या कहोगे, मैफिक कहोगे। भारी चट्टान जैसे बेसाल्ट। अच्छा भारी है तो इसमें आपको आयरन देखने को मिलता है और सिलिकेट्स देखने को मिलते हैं, कुछ मैग्नीशियम भी देखने को मिल सकता है। तो इस प्रकार के चट्टानें जो भारी हैं और वो बेसाल्ट जैसी हैं या बेसाल्ट हैं, वो उनको आप मैफिक कहोगे। और इससे किसका निर्माण हो रहा है, महासागरों का। तो मैं पूछूं महासागरों का निर्माण किससे होता है, तो महासागर से में जो चट्टानें आपको देखने को मिलती हैं वो कौन सी हैं, बेसाल्ट नामक चट्टान आपको देखने को मिलेगी। इसका मतलब भूपर्पटी पे दो प्रकार की चट्टान आपको देखने को मिली। भूपर्पटी पे आपको दो प्रकार की चट्टान देखने को मिली, कौन कौन सी, अगर मैं आपको डायग्राम बना के बताऊं तो डायग्राम कुछ इस प्रकार का बनेगा। यह है आपका महाद्वीप, महाद्वीप, यह है आपका महासागर। और ये जो महाद्वीप है, इस महाद्वीप में आप देखोगे ये बने हुए हैं सारे ग्रेनाइट के, तथा जो महासागर बने हुए हैं ये बने हुए हैं बेसाल्ट के। इसके बने हुए हैं बेसाल्ट के। आप देख रहे हो महासागर मैंने पतला बनाया और महाद्वीप ऊंचे बनाए, क्योंकि बहुत सारे पहाड़ आपको देखने को मिलेंगे, पठार देखने को मिलेंगे। तो महाद्वीपों की मोटाई जो आप देख रहे हो वो ज़्यादा है और महासागरों की मोटाई ज़्यादा है। तो कभी भी बात करेंगे कि भूपर्पटी पे, ये अगर भूपर्पटी है और भूपर्पटी के ऊपर महासागरों की मोटाई कम देखने को मिलेगी और महाद्वीप की मोटाई ज़्यादा देखने को मिलेगी। ये स्लाइड में भी शायद आगे आ जाएगा। महाद्वीपीय Crust 50 से 70 किलोमीटर है तथा महासागरीय Crust 5 से 30 किलोमीटर है। अगला ही पॉइंट है ये कि महाद्वीपीय Crust, हमने देखा महाद्वीपीय Crust कैसी है, महाद्वीपीय Crust आपको कैसी दिखी थी, मोटी ज़्यादा है, महासागरीय Crust मोटी कम है। तो इनके जो औसत आप देखोगे पाँच से सत्तर किलोमीटर है तथा ये पाँच से तीस किलोमीटर है। और पूरे पृथ्वी का जो आयतन है उसका मात्र जीरो पॉइंट पाँच, जीरो दशमलव पाँच से लेके एक प्रतिशत के बीच किसका आग मिलेगा आपको, Crust का। तथा पूरी पृथ्वी का जो द्रव्यमान है उसका केवल एक प्रतिशत से भी कम किसका द्रव्यमान है, भूपर्पटी का। इसका मतलब आप समझिए कि पृथ्वी का द्रव्यमान सौ है तो भूपर्पटी का जो द्रव्य सौ किलोग्राम है हम समझ लेते हैं पृथ्वी का, तो भूपर्पटी का जो द्रव्यमान है वो एक किलो से भी कम है। तथा यहाँ पे बात कर रहा है पृथ्वी का जो आयतन है उसके मुकाबले जो भूपर्पटी का आयतन है वो सिर्फ कितना है, जीरो पॉइंट पाँच से लेके एक प्रतिशत के बीच में देखने को मिलेगा। इसके बाद बात कर लेते हैं Mantle की, और Mantle के बाद हम लोग पढ़ेंगे कोर। लेकिन Mantle पे पहुंचने से पहले एक डायग्राम, ये जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी की टेबल है, StudyIQ किताब में भी दी हुई है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पृथ्वी की भूपर्पटी पे सबसे प्रचुर मात्रा में मिलने वाले कौन कौन से तत्व हैं, तो यहाँ पे आप देखोगे सबसे ज्यादा आपको मिलेगा ऑक्सीजन। क्या मिलेगा सबसे ज्यादा? ऑक्सीजन। और ऑक्सीजन कितना प्रतिशत आपको देखने को मिलेगा? ऑक्सीजन आपको देखने को मिलेगा छियालीस पॉइंट छह प्रतिशत। ऑक्सीजन के बाद आपको देखने को मिलेगा सिलिकॉन। ऑक्सीजन के बाद क्या देखने को मिलेगा? सिलिकॉन आपको देखने को मिलेगा। सिलिकॉन के बाद एल्यूमिनियम आपको देखने को मिलेगा। एल्यूमिनियम के बाद आपको आयरन देखने को मिलेगा, जिसको आप फेरस बोलते हो। फेरस के बाद कैल्शियम आपको देखने को मिलेगा। तो आपको कम से कम पांच तो याद होने चाहिए, पांच तो याद होने चाहिए, ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, फेरस और कैल्शियम। साथ ही साथ इनके परसेंटेज भी याद रहे तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं भी याद है तो अप्रोक्सीमेट आइडिया होना चाहिए कि करीब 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 पचास प्रतिशत तक ऑक्सीजन है, उससे बाद सारे कम है। तो ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, फेरस और कैल्शियम। लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको बात याद करनी है कि पृथ्वी की केवल भूपर्पटी पे जो मौजूद है उनकी बात कर रहा है, पृथ्वी पे केवल भूपर्पटी पे। आपको कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताना है कि पृथ्वी पर कि पृथ्वी पर जो मौजूद प्रचुर तत्व हैं उनकी मात्रा कैसे कैसे है। अभी हमने जो बात करी है भूपर्पटी पे है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा हुआ है और वहां पे गलती करी थी लोगों ने, उन्होंने ये नहीं पढ़ा था कि वो भूपर्पटी पूछ रहा है। ठीक है, तो आप मुझे वो कमेंट सेक्शन में बताएंगे। उसके बाद करते हैं Mantle. Mantle हमने देखा था कौन सी परत, कौन सी परत है, ये आपको बाहरी बार Crust दिख रही है, फिर Mantle, फिर आ, बाहरी कोर और फिर आंतरिक कोर। जैसा कि आपको शायद करंट में पता भी होगा कि अभी एक और वैज्ञानिकों ने खोज की है कि आंतरिक कोर के अंदर भी एक परत देखने को मिली है। हालांकि वो अभी उस पर काफ़ी डिस्कशन होगा तो वो न्यूज़ में रहेगा लगातार, एक बार पूरा हो जाए उसके बाद मैं आपको बता दूंगा। हम चलते हैं किस पे, Mantle की ओर। Mantle की ओर चलते हैं। Mantle कहाँ से शुरू होती है? Mantle हमको पता है मोहो।
मोहो से शुरू होके कहां तक चलेगी? 2900 किलोमीटर तक। मोहो क्या है? वो असंबद्धता है जो Crust कहाँ पे आपको देखने को मिलेगी? ऊपर से 3500 किलोमीटर के बाद, और 3500 से लेके 2900 किलोमीटर तक ये आपका सतह है। सतह के 35 किलोमीटर पे आपको क्या देखने को मिलेगी? मोहो। और इस मोहो से 2900 किलोमीटर, मतलब ये जीरो है, जीरो से 35 आपको क्या देखने को मिली? भूपर्पटी। कहीं कहीं 50 तक भी हो जाती है, लेकिन औसत मान के चलें तो 35, 35 के से 2900 किलोमीटर तक आपको क्या देखने को मिलेगी? Mantle देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी? Mantle आपको देखने को मिलेगी। ये पृथ्वी के आयतन का लगभग तिरासी प्रतिशत है, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। पृथ्वी के कितना प्रतिशत है? तिरासी प्रतिशत, और द्रव्यमान का भी सड़सठ प्रतिशत है। तो आपको ये बात याद होनी चाहिए कि तिरासी प्रतिशत क्या है और सड़सठ प्रतिशत क्या है। तो सड़सठ प्रतिशत तो इसका द्रव्यमान है, तथा अगर इसका आप आयतन देखेंगे तो आयतन कितना है? तिरासी प्रतिशत। Mantle का जो ऊपरी भाग है, हमने देखा था Mantle के दो भाग हैं, लेकिन Mantle के दो भागों में भी आप देखेंगे जो एकदम ऊपरी भाग है इसको क्या बोला जाता है? एस्थेनोस्फीयर या दुर्बल मंडल। क्या बोला जाता है? एस्थेनोस्फीयर या दुर्बल मंडल। इस दुर्बल मंडल में क्या होता है? दुर्बल मंडल या इसको बोला जाता है एस्थेनोस्फीयर। ठीक है, दुर्बल मंडल में क्या होता है, चूंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा रेडियो धर्मी पदार्थ मौजूद हैं, रेडियोधर्मी पदार्थ के होने के कारण यहाँ पे ऊष्मा बहुत ज़्यादा होती है, ताप बहुत ज़्यादा होता है, दाब, क्योंकि Mantle में Mantle में बहुत ज़्यादा दाब भी नहीं है, तो दाब कैसा है यहाँ पे? दाब कम है। दाब कम है तो गलनांक बिंदु भी ज़्यादा नहीं होगा, गलनांक भी क्या होगा यहाँ पे? कम होगा। ऊष्मा ज़्यादा है, गलनांक कम है, तो क्या होता है, जो भी पदार्थ हैं वो या तो तरल अवस्था में या अर्ध तरल अवस्था में बदल जाते हैं। किस अवस्था में? तरल या अर्ध तरल अवस्था में बदल जाते हैं। और लगभग जितने भी ज्वालामुखी पृथ्वी पे देखने को मिलेंगे उसमें से बहुत ज्यादा मेजोरिटी आप देखोगे वो इन्हीं तरल और अर्ध तरल पदार्थों से आपको आते हुए दिखेंगे। तो ज्वालामुखी ज्यादातर कहाँ से आते हैं? दुर्बल मंडल पे आएंगे। और दुर्बल मंडल किसका हिस्सा है? दुर्बल मंडल Mantle का हिस्सा है। दुर्बल मंडल के बाद हम देखेंगे कि निचला Mantle पूरी तरीके से कैसे है? ठोस है। कैसे है? ठोस। Crust और Mantle के सबसे ऊपरी हिस्से को लिथोस्फीयर के नाम से जाना जाता है। ये कहने की कोशिश कर रहा है कि ये आपकी भूपर्पटी है, ये आपकी क्या है? भूपर्पटी। भूपर्पटी के बाद ये Mantle का एक हिस्सा, इस पूरे हिस्से को आप किस नाम से जानते हो? इस पूरे हिस्से को आप बोलोगे लिथोस्फीयर। क्या बोलोगे? लिथोस्फीयर। और इस लिथोस्फीयर के नीचे आपको देखने को मिलेगा आपका दुर्बल, आपका दुर्बल मंडल। अब एक बात बताओ कि एस्थेनोस या दुर्बल मंडल तरल और अर्ध तरल अवस्था में है, दुर्बल मंडल तरल और अर्ध तरल अवस्था में है।
और जो स्थल मंडल है या जो लिथोस्फीयर है वो कौन सी अवस्था में है? वो ठोस अवस्था में है। कौन सी अवस्था में है? वो ठोस अवस्था में। तो बिल्कुल ऐसा होता है कि स्थल मंडल की जो प्लेटें हैं वो एक नाव की भांति किस पे तैर रही हैं? आपके दुर्बल मंडल पे तैर रही हैं। ठीक है, यहां तक कोई डाउट नहीं होगा। आगे चलते हैं। <clears throat> Mantle का घनत्व Crust से, Crust मतलब भूपर्पटी से अधिक है और कितना है? तीन दशमलव तीन से लेके पांच दशमलव पांच। ये बात हमको पता भी है कि जैसे जैसे हम पृथ्वी के अंदर जाते जाएंगे घनत्व लगातार बढ़ता जाएगा। ऊपरी Mantle का थोड़ा कम है और निचली Mantle का तीन से भी ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। आयतन का आपको पता ही लग गया तिरासी प्रतिशत है और द्रव्यमान का सड़सठ अड़सठ प्रतिशत आपको देखने को मिलेगा। ये किसकी बनी हुई है Mantle? Mantle मुख्य रूप से आयरन और मैग्नीशियम के सिलिकेट के खनिजों से बनी हुई है। Mantle में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा? देखो इसको याद करने का तरीका है O S M, O S M. Mantle में आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलेगी ऑक्सीजन, फिर आपको देखने को मिलेगी सिलिकॉन और फिर आपको देखने को मिलेगी मैग्नीशियम। तो Mantle में 45% ऑक्सीजन, भूपर्पटी पे छियालीस थी या 45 हो गई है, इकतालीस प्रतिशत सिलिकॉन और तेईस प्रतिशत मैग्नीशियम मिलता है। इसको एस ओ एम के नाम से आप याद रख सकते हो। Mantle रेंज में ऊपरी क्रिस्टल सीमा पर लगभग 200 डिग्री सेल्सियस का तापमान है और नीचे नीचे जैसे जाते जाएंगे तापमान लगातार बढ़ता जाएगा, है ना। ये एकदम डिग्री आपको याद करने की जरूरत भी नहीं, कोई आपसे नहीं पूछा कि कितने डिग्री का तापमान है, एकदम बताओ। तापमान बहुत ज्यादा है यहाँ पे। गलनांक बिंदु कैसा है यहाँ पे? गलनांक बिंदु कम है यहाँ पे। तो यहाँ पे दुर्बल मंडल है और दुर्बल मंडल तरल अवस्था में और अर्ध तरल अवस्था में। जब तरल या किसी द्रव्य चीज को आप ज्यादा ऊष्मा दोगे तो अब क्या होगा, वो जो नीचे वाला हिस्सा है वो ऊपर जाएगा और ऊपर वाला हिस्सा नीचे आएगा। इसको मैं छोटे से एग्जांपल से आपको ऐसे बता देता हूँ कि ये एक पतीला है जिसमें आपने पानी रखा हुआ है, गर्म पानी है और नीचे से आप इसमें क्या दे रहे हैं, ऊष्मा दे रहे हैं। तो पहले कौन सा पानी गर्म होगा? नीचे वाला। नीचे वाला पानी कहाँ जाएगा? गर्म होके ऊपर, और ऊपर जो ठंडा पानी है वो गर्म होने कहाँ पे आएगा? नीचे आएगा। इस प्रकार क्या हो रहा है यहाँ पे, ऊष्मा का स्थानांतरण हो रहा है और इस प्रकार के ऊष्मा के स्थानांतरण को हम बोलते हैं संवहन। क्या बोलते हैं? संवहन, कन्वेक्शन। तो संवहन के माध्यम से जब ऊष्मा का स्थानांतरण होता है और ऐसी धाराओं का निर्माण होता है तो ऐसी धाराओं को हम बोलते हैं संवहन धारा। कौन सी धारा? संवहन धारा। और ये संवहन धारा आपको कहाँ देखने को मिलेंगी? दुर्बल मंडल में देखने को मिलेंगी, एस्थेनोस्फीयर में देखने को मिलेंगी। यहां तक आ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये थी आपकी क्या, Mantle.
Mantle के बाद लास्ट में चलते हैं कोर, या जिसको क्या कहा जाता है, क्रोड भी कहा जाता है। ये कैसी है? ये सबसे भारी सामग्री है, बहुत भारी सामग्री से मिलकर बनी हुई है। इसको पहले किस नाम से भी जान सकते हो आप, निफे के नाम से भी जान सकते हो, निकल और फेरस। ये कहाँ से कहाँ आपको देखने को मिलेगी? उनतीस सौ से शुरू होती है और कहाँ तक चलेगी? उनतीस सौ से लेके छह हजार तीन सौ सत्तर, छह हजार तीन सौ सत्तर, या इस छह हजार तीन सौ सत्तर को किताबों में करीब करीब चौंसठ सौ भी लिख देते हैं। तो यहाँ पे भी आप देखोगे कितने लिख लीजिए, उनतीस सौ से लेके चौंसठ सौ किलोमीटर तक। बाहरी कोर के भी दो, अपन कोर के दो हिस्से मानते हैं, बाहरी कोर और आंतरिक कोर। तो बाहरी कोर कैसी है? तरल अवस्था में, और आंतरिक कोर एकदम ठोस अवस्था में आपको देखने को मिलेगी। कोर का जो आयतन और द्रव्यमान है, पृथ्वी के कुल आयतन का कितना है? सोलह प्रतिशत, तथा द्रव्यमान कितना प्रतिशत है? बत्तीस प्रतिशत आपको देखने को मिलेगा। दो भागों में इसको बांटा गया है। ये जो अंदर वाला हिस्सा आप देख रहे हो केंद्र के पास वाला, ये है इनर कोर या आंतरिक कोर, और बाहर वाला हिस्सा बाहरी कोर आपको देखने को मिलेगा। बाहरी कोर, बाहरी कोर जो कौन सी अवस्था में? तरल अवस्था में है, और यहाँ पे लोहा तथा हल्की धातुओं की मात्रा मिलेगी आपको। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो आपको पता होना चाहिए कौन सी अवस्था में, यह है तरल अवस्था में आपको देखने को मिलेगा। तरल अवस्था में, इसीलिए यहाँ पे क्या होता है, डायनेमो, भू डायनेमो की बात करी थी, जिससे क्या उत्पन्न होता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। साथ ही साथ हमने बात करी थी आंतरिक कोर के बारे में। आंतरिक कोर क्या है? आंतरिक कोर आपको मिलेगी इक्यावन सौ किलोमीटर से लेके छह हजार तीन सौ सत्तर किलोमीटर तक। ये कैसी ठोस है एकदम। बाकी और चीजें आपके लिए इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं है। तो अब आपको पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में सब जानकारी हो चुकी है। चीजें यहाँ पे लास्ट वाली जो तीन चार स्लाइड देखी उसमें कुछ छोटे छोटे फैक्ट हैं, वहां से UPSC ने पहले भी प्रश्न पूछे हैं और उम्मीद है कि वो आगे भी यहाँ से प्रश्न पूछ सकती है। तो ध्यान रखिएगा कि वो आप फैक्ट थोड़े से याद कर लें। बाकी जो कंसेप्ट है वो आप अच्छे से समझ चुके हैं कि कौन सी जो परत है वो द्रव्य अवस्था में, कौन सी परत ठोसी अवस्था में और कौन सी परत अर्ध तरल अवस्था में है। तो यहाँ पे हमारा क्या खत्म हो जाता है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना हमारी यहाँ पे खत्म हो जाती है। इसके बाद मिलेंगे एक नए सस्पेंस के साथ कि क्या नया होगा टॉपिक। तब तक के लिए क्या करना है, तब तक के लिए बने रहना है StudyIQ IAS Hindi के साथ। साथ ही साथ और क्या करना है, साथ ही साथ आपको ये करना है, चैनल को लाइक, चैनल को लाइक करना है, सेशन को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को, साथ ही साथ सेशन को क्या करना है, शेयर करना है। तथा StudyIQ के किसी भी कोर्स के साथ जुड़ना है तो कौन सा कोड लगाना है, तो कोड लगाना है आपको एम बी लाइव। कौन सा कोड लगाना है, एम बी लाइव। कल मिलते हैं इसी समय और उम्मीद करूंगा मैं कि आप ये सब चीज़ें रिवाइज करके आएंगे और हम लोग इसके बाद नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, आगे का नया टॉपिक शुरू करेंगे। तब तक अपना ध्यान रखिए और रिवाइज करते रहिए, नोट्स बनाइए। जय हिंद, जय भारत।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.